दोस्तो अगर आपको भी इंग्लिस के कारण अच्छी जोब अकॉम्टेशन अग्जाम नहीं हो पा रहा है तो दोस्तो डिस्क्रिप्शन में ती हुए लिंक से ओल्लाइन इंग्लिस क्रास को जुरू जोइन कर ले तो दोस्तो आज का वर्ड ओफ दे है फ्रिंच एलिमेंट् मतलब होता है बाहरी लोग या दोस्तो किसी बात को किनारा कर देना दोस्तो इसका यह मतलब होता है कि क कोई भी कोई भी सभाय या संगठन होता है वो काफि तो दोस्तों वह उस बात को हटा देता है आनि कि दोस्तों उस संगठन या सभा के लिए वह बात ठीक नहीं रहता है दोस्तों इस प्रकार हम fringe opposite का यूज करते हैं तो दोस्तों आज की वीडियों के शाफ्त करते हैं धन्यवाद दोस्तों